हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल smartstudy में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर सेवन करेंगे, जो कि class8 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट टेंथ अगस्त 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म जीव की हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसमें से कुछ हमारे लिए लाभदायक और कुछ हमारे लिए हानिकारक होते हैं। सूक्ष्म जीव विभिन्न खाद्य पदार्थों को बनाने में सहायता करते हैं, जैसे कि दही, ब्रेड और केक। तो सूक्ष्म जीव हमारे लिए लाभदायक भी होते हैं और हानिकारक भी होते हैं। सूक्ष्म जीव से जैसे कि दही, ब्रेड, इडली, भटूरे, ये सब बनने में जो सूक्ष्म जीव है वो हमारी मदद करते हैं। दही जमाने में भी सूक्ष्म जीव का महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। देखो किस तरह से दही जमाने के लिए गर्म दूध में थोड़ा सा दही मिलाया जाता है। दही कैसे जमाया जाता है कि गर्म दूध के अंदर थोड़ा सा दही मिलाते हैं। अब दही के अंदर क्या होता है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया नामक का जीवाणु दूध में जनन करके उसे दही में परिवर्तित कर देते हैं। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखेंगे, लैक्टोबैसिलस नामक का जो जीवाणु है गर्म दूध में, गर्म दूध में ही जनन करता है। और द-, गर्म का मतलब गुनगुना दूध जो होता है, गर्म या गुनगुने दूध में ही क्या करता है, जनन कर सकता है और जनन करके उसे दही में परिवर्तित कर सकता है। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई गर्म दूध क्यों लिया जाता है, तो क्योंकि लैक्टोबैसिलस नामक का जीवाणु सिर्फ गर्म दूध में ही जनन कर सकता है, ठंडे दू-, दूध में नहीं कर पाता। जीवाणु पनीर जैसे कि खाद्य पदार्थ बनाने में भी सहायता करता है, जैसे कि पनीर, चीज़ बनने में भी क्या होता है, जीवाणु की हेल्प ली जाती है। अब देखते हैं किण्वन। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके दौरान भोजन में मौजूद चीनी यीस्ट द्वारा अल्कोहल में परिवर्तित हो जाती है। अब देखो किण्वन क्या है, कि किण्वन क्या होता है, इसके अंदर भोजन के अंदर जो भी फूड मटेरियल है उसके अंदर जो चीनी होती है, शुगर होती है, उसको यीस्ट द्वारा, यीस्ट क्या है, एक फंजाई है, ठीक है, यीस्ट द्वारा क्या किया जाता है, उसके अंदर फूड मटेरियल के अंदर क्या डाल दिया जाता है, यीस्ट डाल दिया जाता है। यीस्ट क्या करता है, उस फूड मटेरियल में जितनी भी चीनी है उसको अल्कोहल में परिवर्तित कर देता है। इस प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं। चावल के आटे में किण्वन में बैक्टीरिया तथा यीस्ट सहायक होते हैं, जिसका उपयोग स्पंजी इडली बनाने में भी किया जाता है। इडली बनाने में भी क्या किया जाता है, यीस्ट डाल दिया जाता है, जिससे कि स्पंजी इडली बनती है। अब देखो एक्चुअली होता कैसे है, इसमें क्या हुआ है, देखो हम यहाँ पे ये समझते हैं। इस तीव्रता से जनन करके श्वसन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादित करते हैं। ये गैस बुलबुले आटे का आयतन बढ़ा देते हैं, जिसके परिणामस्वरूप आटा फूल जाता है। देखो जब इडली का आटा या हम कहें भटूरे के लिए आटा बनाया जाता है तो उसमें क्या किया जाता है, जैसे आटा गूंथते हैं ना तो उस समय यीस्ट पाउडर मिला दिया। अब यीस्ट पाउडर क्या करते हैं, उस गूंथे हुए आटे के अंदर जब जाते हैं तो वो बहुत जल्दी जल्दी जनन करते हैं। जनन करने से क्या होता है, जब जनन करेंगे तो रेस्पिरेशन भी रेट बढ़ जाएगी। एक, एक जनन कर रहा है, फिर एक से दो बने, दोनों जन, दो ने सांस लेना शुरू किया, दो से चार बने, चार ने सांस लेना शुरू किया, तो जो क्या है कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा मात्रा में क्या होती है, रिलीज होती है, निकलती है। अब क्या होती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड इस आटे में ट्रैप होकर रह जाती है, जिस इन आटे में फंस जाती है, जिससे कि क्या होता है, यह गैस बुलबुलों बुलबुले आटे का आयतन बढ़ा देते हैं, जिससे कि क्या होता है, आटा फूल जाता है, परिणाम स्वरूप आटा फूल जाता है। ध्यान से समझो क्या हुआ है, ईस्ट पाउडर आटे गूंथते समय ईस्ट पाउडर मिला दिया। ईस्ट पाउडर ने क्या किया, अब फटाफट वहाँ पर जनन करना शुरू कर दिया, अपने नंबर बढ़ाने शुरू कर दिए, जिससे कि अब जब नंबर बढ़ जाएंगे तो सांस लेने वाले जो ऑर्गेनिज्म है उनके भी नंबर बढ़ जाएगा, जिससे कि क्या कि कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा रिलीज होगी। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड जो रिलीज हो रही है वो उस आटे में ही फंस जाएगी, जिससे कि क्या होगा, आटा फूल जाएगा और क्या होगा, जिससे कि क्या होगा, उसका आयतन भी बढ़ जाएगा। अब आगे देखते हैं क्या कहा गया है। किण्वन प्रक्रिया का उपयोग बेकिंग उत्पादन में जैसे कि ब्रेड, केक, पेस्ट्री आदि बनाने में भी किया जाता है। इसका उपयोग शराब के उत्पादन में भी किया जाता है। अब देखो यहाँ पे क्या कहा गया, ये हम देखते हैं इसको। लुई पाश्चर ने किण्वन की खोज अठारह सौ सत्तावन में की थी। किसने की थी किण्वन की खोज? अठारह सौ सत्तावन में लुई पाश्चर। आप ध्यान रखेंगे इस बात को। अब बहुत ही आसान से इसके क्वेश्चन है जो हम फटाफट कर लेते हैं। ऐसे खाद्य पदार्थों के उदाहरण दीजिए जो सूक्ष्मजीवी की सहायता से बनते हैं। तो ऐसे खाद्य पदार्थों को आपको बताना है तो आप खुद ही बता सकते हैं। तो देखो दही, ब्रेड, केक, इसके अलावा आप लिख देंगे पनीर, छोले भटूरे, इडली, है ना। तो ये आप कुछ भी लिख सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। यहाँ पे देखो ये सारे जो मैंने मार्क किए हैं, ये इसका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। दही, ब्रेड, केक, पनीर, इडली, छोले भटूरे। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन में क्या कहा गया है। किण्वन प्रक्रिया क्या है, किण्वन प्रक्रिया किस प्रकार आटे के फूलने में सहायक होती है। तो देखो बहुत अच्छे से आपकी वर्कशीट में दिया गया है, आप यहाँ से करेंगे। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके दौरान भोजन में मौजूद चीनी यीस्ट द्वारा अल्कोहल में परिवर्तित हो जाती है। अब आटे फूलने में किस तरह से मदद करता है, तो यहाँ से लिखेंगे यीस्ट तीव्रता से जनन करके श्वसन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादित करते हैं। ये भोजन के ये गैस के बुलबुले आटे का आयतन बढ़ा देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आटा फूल जाता है। तो ये हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन का आंसर। अब हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या कहा गया है। दही कैसे जमता है या बनता है, दही जमाने से पूर्व दूध को गर्म क्यों किया जाता है। तो देखो दूध को गर्म क्यों किया जाता है बताओ, अभी समझाया मैंने आपको। देखो यहाँ से आ जाएगा आंसर नंबर तीन, दही जमाने के लिए गर्म दूध में थोड़ा सा दही मिलाते हैं। लैक्टोबैसिलस नामक का जीवाणु, यहाँ पे लिख देना गर्म दूध में ही, गर्म दूध में ही जनन कर उसे दही में परिवर्तित कर सकता है, करता है, इसीलिए बस करता है कर दीजिएगा। लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु गर्म दूध में ही जनन कर उसे दही में परिवर्तित करता है, इसीलिए हम दूध को गर्म करते हैं। तो दोनों ही आंसर हो जाएंगे। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.